नंबर थर्ड देखिए, कह रहा है फाइंड द डोमेन ऑफ चलिए देखते हैं पहला फ़र्स्ट नंबर में हमें sec inverse three x minus one का डोमेन निकालना है। तो हम लोग जानते हैं कि the domain of the domain of sec inverse x sec inverse x का डोमेन क्या होता है? तो सेक इनवर्स एक्स का डोमेन होता है minus infinity to minus one union one to infinity ठीक है? समझ गए ना? इसका मतलब हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं और में कि ये जो x x इसमें होगा, x x less than और इक्वल टू होगा माइनस वन एंड या और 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 x जो होगा ग्रेटर देन और इक्वल टू होगा वन। इसका मीनिंग यही हुआ। देयरफॉर जो हमारा फ़ंक्शन दिया हुआ है sec inverse three x minus one is defined defined for all x satisfying x किसको सेटिस्फाइंग करेगा? तो इसी के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे x है तो यहाँ x हो रहा है। तो यहाँ पर आपका थ्री एक्स माइनस वन है तो बस यही लेंगे, यहाँ पे थ्री एक्स माइनस वन रख देंगे, है ना? यानी कि यहाँ पे आ जाएगा three x minus one is less than और इक्वल टू माइनस वन और यहाँ three x minus one is greater than equal to one, ठीक है? अब यहाँ दोनों को सिंप्लीफाई करते हैं तो ये जाएगा उधर माइनस का है तो उधर जाके प्लस का हो जाएगा, है ना? तो ये जाएगा तो उधर ज़ीरो हो जाएगा, three x is less than equal to zero, यानी कि x is less than equal to zero, ठीक है? और ये दूसरा वाला पार्ट जो है इसका, ये माइनस वाला उधर जाके प्लस का होगा, तो three x is greater than और इक्वल टू टू, ये जाके ऐड हो गया, यानी x is greater than और equal to two by three. तो यहाँ से हमें क्या कंक्लूजन मिल गया, तो हमें यहाँ मिल गया कि जो डोमेन होगा, डोमेन होगा हमारा domain of sec inverse three x minus one जो होगा वह क्या होगा, तो यहाँ देखो माइनस इन्फिनिटी टू ज़ीरो, देख रहे हैं ना, और यूनियन यहाँ से क्या आ जाएगा टू बाई थ्री के इक्वल और टू बाई थ्री से बड़ा लेके इन्फिनिटी तक चला जाएगा, ठीक है। तो ये इसका डोमेन हो जाएगा, समझ गए। चलिए देखिए इसका।